ओम शांति। सुनते हैं फर्स्ट अप्रैल 78 के अव्यक्त बापदादा के मधुर महावाक्य। आज की मुरली का टाइटल है निरंतर योगी ही निरंतर साथी है। हाँ, तो आज की मुरली में बाबा ने विशेष कौन से बच्चे सदा हर सेकंड हर संकल्प में जन्म जन्म साथ रहते हैं। साथ ही बाबा ने बताया हर महारथी को स्वयं में क्या चेक करना है। तीसरा, कौन सी आत्माओं का गुणगान खूब होता है। और लास्टली बाबा ने अष्टरत्न नंबर का आधार क्या है। तो लंदन सेवा केंद्रों की प्रमुख दादी जानकी तथा अन्य महारथी भाई बहनों की बैठक के समय अव्यक्त बाप दादा के उचारे महावाक्य। हम्म, तो सुनते हैं एक अप्रैल अठहत्तर की मुरली। आज मायाजीत विजयी रत्नों का विशेष संगठन है। आज के संगठन में बाप दादा किन्हों को देख रहे हैं? जो आदि से अंत तक बाप दादा के सदा फेथफुल, सदा बाप के कदमों पर कदम रखने वाले, सदा के सहयोगी और साथी हैं। हर समय बाप और सेवा में मग्न रहने वाले, सदा श्रेष्ठ मर्यादाओं की लकीर से संकल्प में भी बाहर न निकलने वाले, मर्यादा पुरुषोत्तम, ऐसे बच्चे सदा हर सेकंड हर संकल्प में जन्म जन्म साथ रहते हैं। जो अभी बाप से वायदा निभाते हैं कि तुम्ही से बैठूं, तुम्ही से हर सेकंड हर कर्म में साथ निभाऊं, ऐसे वायदे को निभाने वाले सपूत बच्चों को बाप भी जन्म जन्मांतर साथी भाव का वरदान अभी देते हैं। साकार बाप के साथ भिन्न नाम रूप से पूज्य में भी साथी और पुजारीपन में भी साथी। देखो बाबा ने कितना सुंदर बताया कि जो अब संगम युग पर साथ रहते हैं, हाँ, वो पूरे कल्प में किसी ना किसी नाम रूप में साथ होंगे, पुजारी में भी और पुजारी, पूज्य में भी और पुजारीपन में भी। ज्ञानी तो आत्मा बनने में भी साथी और भगत आत्मा बनने में भी साथी। ऐसे सदा साथी का व तत्वम का वरदान ऐसी विशेष आत्माओं को अभी प्राप्त होता है। कब प्राप्त होता है? अभी। हर महारथी को स्वयं को चेक करना है। क्या चेक करना है? अब ध्यान से सुनो। हर महारथी को स्वयं को चेक करना है कि वर्तमान समय बाप दादा के गुणों, नॉलेज और सेवा में समानता और साथीपन कहाँ तक है। समानता ही समीपता को लाएगी।
अभी की स्टेज और भविष्य स्टेज में और हर सेकंड साथीपन का अनुभव जन्म जन्मांतर भी नाम रूप संबंध से साथ के अनुभव के निमित्त बनेंगे। विक्रमाजीत बनने में भी साथी और राजा विक्रम बनने के समय भी साथी, हर पार्ट में हर वर्ण में साथ साथ होंगे। इसका ही गायन है, साथ जिएंगे साथ मरेंगे, अर्थात साथ चढ़ेंगे और साथ गिरेंगे। हम्म, गायन है ना, साथ जिएंगे साथ मरेंगे, तो वो बाबा बता रहे हैं। हम्म, चढ़ती कला उतरती कला, दिन और रात दोनों में निरंतर योगी निरंतर साथी। <laughs> जितना अभी संगम पर साथ निभाने में संपूर्ण है, उतना ही समीप के संबंधी बनने में भी समीप होते हैं। हम्म। विश्व की नंबर वन श्रेष्ठ आत्मा का भी ड्रामा के अंदर महत्व है। विश्व की नंबर वन श्रेष्ठ आत्मा, लेकिन ऐसे नंबर वन, नंबर वन आत्मा के सदा संबंध में रहने वाली आत्माओं का भी महत्व हो जाता है। हाँ देखो, दादी ब्रिजेंद्रा को बाबा ने कहा था कि बच्ची तुम चौरासी के चौरासी जन्म कहीं ना कहीं किसी ना किसी नाम रूप में बाबा के संबंध में रहेगी। तो सचमुच वो लास्ट बर्थ में भी उनकी पुत्र वधु थी। तो बाबा कहते जो ऐसी महान आत्माएँ सभी आप देखेंगे, दादी प्रकाशमणि और बाकी दादियां भी कहीं ना कहीं निकट संबंध में, रिलेशन में और जानकारी में थे। मम्मा तो दादी प्रकाशमणि और मम्मा तो बै-, बैचमेट, एक ही क्लास में पढ़ते थे। तो बाबा कहते लास्ट बर्थ तक भी कहीं ना कहीं नाम रूप में होंगे। खैर इसका मतलब ये नहीं है जो लेट आए हैं वो नहीं होंगे, वो भी जरूर पहले पूर्व मैक्सिमम जन्मों में बयासी तिरासी जन्मों में आसपास ही अंग संग ही कहीं ना कहीं होंगे। हाँ, लेकिन जो संगम पर समान स्थिति बनाते हैं, जैसे आजकल भी अल्पकाल की स्टेटस को पाने वाली आत्माएं कोई प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर बनती हैं तो उनके साथ उनकी फैमिली का भी महत्व हो जाता है। तो सदाकाल की श्रेष्ठ आत्मा के संबंध में आने वाली आत्माओं का महत्व कितना ऊंचा होगा। अभी थोड़ी सी हलचल होने दो, फिर देखना आदि पुरानी आत्माएं जो सदा साथ का संबंध निभाती आई हैं उन्हों का कितना महत्व होता है। जैसे पुरानी वस्तु का महत्व रखते हैं, वैल्यू समझते हैं, वैसे आप आत्माओं की वैल्यू का वर्णन करते करते, गुणगान करते करते स्वयं को भी धन्य अनुभव करेंगे।
ऐसी श्रेष्ठ आत्माएं अपने को समझते हो। जितना आप बाप के, बड़े ध्यान से सुनना, जितना आप बाप के गुणगान गुण गाते हो उतना ही रिटर्न में ऐसी आत्माओं के गुणगान करेंगे। हम्म, अभी क्यों नहीं गुणगान करते? सेवा भी करते हो लेकिन संपूर्ण फल अंत में क्यों मिलता है? अभी भी मिलता है लेकिन कम। उसका कारण जानते हो? अभी कभी-कभी बाप और आपको कहीं मिक्स कर देते हो। बाप के गुण गाते गाते अपने आप के भी गुण गाने शुरू कर देते हो। भाषा बड़ी मीठी बोलते हो, लेकिन मैंपन का भाव होने के कारण आत्माओं की भावना समाप्त हो जाती है। यही सबसे बड़े ते बड़े ते बड़ा अति सूक्ष्म त्याग है, मैंपन का त्याग। इसी त्याग के आधार पर नंबर वन आत्मा ने नंबर वन भाग्य बनाया ब्रह्मा बाबा ने, और अष्टरत्न नंबर का भी आधार यही त्याग है। ये मैंपन का त्याग हो जाए ना, हर सेकंड हर संकल्प में बाबा बाबा याद रहे, मैंपन समाप्त हो जाए। जब मैं नहीं तो मेरा भी नहीं, मेरा स्वभाव, मेरे संस्कार, मेरी नेचर, मेरा काम या ड्यूटी, मेरा नाम, मेरी शान, मैंपन में यह मेरा मेरा भी समाप्त हो जाता है। मैंपन और मेरापन समाप्त हुआ, यही समानता और संपूर्णता है। स्वप्न में भी मैंपन ना हो, इसको कहा जाता है अश्वमेघ यज्ञ में मैंपन के अश्व को स्वाहा करना। यही अंतिम आहुति है और इसी के आधार पर ही अंतिम विजय के नगाड़े बजेंगे। संगठन रूप में, संगठन रूप में इस अंतिम आहुति का दिल से आवाज फैलाओ। फिर यह पांचों तत्व सदा सब प्रकार की सफलताओं की माला पहनाएंगे। अब तक तो तत्व भी सेवा में कहीं-कहीं विघ्न रूप बनते हैं, लेकिन स्वाहा की आहुति देने से आरती उतारेंगे, खुशी के बाजे बजाएंगे। सब आत्माएं अपनी बहुत काल की इच्छाओं की प्राप्ति करते हुए महिमा के घुंघरू पहन नाचेंगी। तब तो अंतिम भक्ति के संस्कार मर्ज होंगे। ऐसी भक्त आत्माओं को भक्तपन का वरदान भी अभी ही आप इष्ट देव आत्मा द्वारा मिलेगा। कोई को भगत तो आत्मा का वरदान, कोई को आत्मज्ञानी भव का वरदान, सर्व आत्माओं को अभी वरदानी बन वरदान देंगे। साकारी राज्य करने वालों को राज्य पद का वरदान देंगे। ऐसे वरदानी मूर्त कामधेनु आत्माएं बने हो।
तो जो आत्मा जो मांगे तथा अस्तु, ऐसी आत्माओं को सदा समीप और साथी कहा जाता है। समझा? बाबा ने कितना सुंदर बताया, हाँ, कि कैसे पांचों तत्व भी माला पहनाएंगे, हाँ, स्वाहा की आहुति देने में इससे आरती उतारेंगे, खुशी के बाजे बजाएंगे, हाँ, बहुत काल की इच्छाओं प्राप्ति करते महिमा के घुंघरू पहन नाचेंगी, हाँ, तब तो अंतिम भक्ति के संस्कार बाबा ने कहा मर्ज होंगे। ऐसे सदा शूरवीर, सदा तख्त और ताजधारी, हर सेकंड हर संकल्प में श्रेष्ठ त्याग से श्रेष्ठ भाग्य बनाने वाले, हर कदम में फॉलो करने वाले, हर समय सर्व खजानों से संपन्न, अखुट खजाने से सदा संपूर्ण रहने वाले, लक्ष्य और लक्षण सदा संपूर्ण रखने वाले, ऐसे संपूर्ण श्रेष्ठ आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। तो भविष्य का प्लान बनाना है, उसके लिए संगठन इकट्ठा किया है। ये दीदी जी के साथ बाबा बात कर रहे हैं, क्या प्लान बनाएंगे? जो भी किया है वह तो बहुत अच्छा किया, और अभी जो करेंगे वह भी अच्छा करेंगे। कोई भी प्रोग्राम व प्लान की सफलता का आधार क्या होता है? रिवाजी रीति भी किसी भी कार्य की सफलता का आधार क्या होता है? कोई भी प्रोग्राम को सफल बनाना चाहते हो तो क्या सोचते हो? अभी जो कॉन्फ्रेंस की तो उसकी विशेष सफलता का आधार क्या था? साधारण रीति से भी हर प्रोग्राम की सफलता का आधार विशेष व्यक्ति की पर्सनैलिटी का रहता है। जैसी पर्सनैलिटी वाला आएगा वैसा आवाज बुलंद होगा। जब भी आप प्रोग्राम बनाते हो तो विशेष आवाज बुलंद करने के लक्ष्य रखकर प्लान बनाते हो ना। विशेष पर्सनैलिटी आवे जिससे स्वतः आवाज बुलंद हो जाए तो पर्सनैलिटी साधन बन जाता है। लौकिक पर्सनैलिटी वाले बाहर की आवाज फैलाने के निमित्त बनते हैं। वैसे आप विशेष निमित्त बने हुए सेवाधारियों की वर्तमान समय सेवा में पर्सनैलिटी चाहिए। पर्सनैलिटी मनुष्य को अपनी तरफ आकर्षित करती है। तो वर्तमान समय की पर्सनैलिटी कौन सी चाहिए? प्योरिटी ही पर्सनैलिटी है। जितनी जितनी प्योरिटी होगी तो प्योरिटी की पर्सनैलिटी स्वयं ही सर्व के सिर झुकाएगी। और लास्ट बाबा ने जानकी दादी से भी, तब लंदन सेंटर बस दो तीन साल से, तीन चार साल से शुरू हुआ था। लंदन में भी धर्मात्माओं का चांस है, जो भी चांस लो उसमें रूहानियत की आकर्षण का दृश्य जरूर हो। जैसे तीर्थ स्थान पर शांति कुंड या गति सदगति के कुंड बनाते हैं ना, तो ऐसे समझें कि सर्व प्राप्ति कुंड यही है।
न्यारापन अनुभव हो, साधारणता हो, लेकिन शक्तिशाली हो और यह सत्यता महसूस हो, ऐसी स्टेज लेते लेते विश्व का राज भी ले लेंगे। अभी तो सिर्फ प्रोग्राम का निमंत्रण देते हैं, फिर जैसे जड़ चित्रों को आंखों और सिर पर उठाते हैं, वैसे आप सबको उस नजर से कहां बिठावें, क्या करें, कुछ सूझेगा ही नहीं। महिमा में क्या बोलें क्या ना बोलें, ये सूझेगा ही नहीं। हाँ, और दादी जानकी की तो ये अठहत्तर की है, और दादी शरीर छोड़ा अभी पिछले साल, और दादी की ये स्टेज तब तक आ चुकी थी। विदेश में कहाँ बिठाएं, कहाँ करें, कितनी महिमा करें, क्या ना करें, कितना उनको कहाँ पहुंच गया, सारा विश्व को सेवा में निमित्त दादी बने। महिमा में क्या बोलें क्या ना बोलें सूझेगा ही नहीं। संगठन करना अच्छा है ना, संगठन से भी उमंग उल्लास बढ़ता है। अच्छा, ओम शांति।
और अब यह एक बहुत अच्छी वीडियो भी ज़रूर देखें।